Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लॉन्ग top. हम यहाँ पर लॉन्ग top बनाना सीखेंगे। यहाँ गोल्डन कलर का नेट लिया है मैंने और उसके साथ यहाँ पर हमारा अस्तर का फैब्रिक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ अस्तर की कटिंग करेंगे। तो अस्तर को मैंने यहाँ चार फोल्ड में बिछा लिया है। इसके बाद मैं यहाँ कंधी पर निशान लगा रही हूँ। कंधी के लिए मैंने छः इंच का निशान लगाया है और उसके बाद हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो आर्म होल के लिए मैंने साढ़े छः इंच का निशान लगाया है। ये चौंतीस चेस्ट के हिसाब से मैं काट रही हूँ top, तो उसी के हिसाब से निशान यहाँ पे लगा रही हूँ। इसके बाद देखिए, आर्म होल का निशान लगाने के बाद यहाँ डेढ़ इंच की मैंने आर्म होल की गोलाई दे दी है। इसके बाद आ जाता है हमारा चेस्ट का निशान। तो चेस्ट का निशान के लिए यहाँ छत्तीस का चौथा भाग, छत्तीस इंच का चौथा भाग हम लेंगे, उसमें टू इंच हम सिलाई का मार्जिन प्लस करेंगे। देखिए यहाँ एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन हम टू इंच यहाँ पर रखेंगे top के अंदर। देखिए इस तरह से मैंने चेस्ट का निशान लगा लिया है ग्यारह इंच पर। इसके बाद हम यहाँ पर इसका कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर चेस्ट के नीचे ही हम कमर का निशान लगाएंगे। तो बत्तीस इंच की कमर हमारी यहाँ पर हमारी बत्तीस इंच की कमर है, तो उसके लिए हम आठ इंच, बत्तीस का चौथा भाग आठ इंच और उसके बाद दो इंच हमने यहाँ पर सिलाई मार्जिन लिया है, तो दस इंच पर इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब हमने यहाँ पर आर्म होल और चेस्ट का निशान लगा लिया है। इसे नीचे से मैं कुछ अम्ब्रेला टाइप रखने वाली हूँ। देखिए इस तरह से हम यहाँ पर इसे तिरछा मिला देंगे। जैसे हम ए लाइन कुर्ती में कमर से मिलाते हैं नीचे तक, वैसे ही हम इस top को रखेंगे। और इस top की जो लंबाई मैंने ली है वो ट्वेंटी इंच है। अगर आप आपके हिसाब से ले सकते हैं, आपको जितना लंबा इसे रखना है। देखिए हमने निशान यहाँ कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद हम इसको कट कर लेते हैं। देखिए ये हमारा हमने अस्तर कट कर लिया। अब इसके बाद हमारा जो मेन फैब्रिक है नेट का, हम इसे कट कर लेंगे। तो जैसा हमने अस्तर कट किया है उसी को हम इस तरह से फोर फोल्ड हम नेट के फैब्रिक को बिछाकर उसके ऊपर रखेंगे और उसे कट कर लेंगे। देखिए इसके ऊपर बिछाकर इस तरह से हम उसे कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमारी यहाँ नेट की और जो हमारे अस्तर की फैब्रिक की कटिंग वो पूरी हो चुकी है। अब इसके बाद हमने जो अस्तर कट किया था उसके अंदर हम नेक नेक बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने नेक के लिए यहाँ पर साढ़े तीन इंच चौड़ा और तीन इंच लंबाई में, मुझे ज़्यादा बड़ा नेक नहीं चाहिए, लंबाई में हम कम रखेंगे नेक की। top के हिसाब से हम लंबाई तीन इंच रखेंगे और चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच पर लगाई है। देखिए इस तरह से हम राउंड शेप में इसको कट कर लेंगे।
देखिए यहाँ पर हमने ये कट कर लिया है। इसके बाद हमारा जो नेट का फैब्रिक है उसको हम सीधा रखेंगे। देखिए इस तरह से सीधी साइड से हम नेट के फैब्रिक को हमने बिछा लिया। उसके बाद हमारा जो अस्तर का कपड़ा है उसको हम इसके ऊपर प्लेस करेंगे। देखिए सेंटर से सेंटर मिलाते हुए हमें इस तरह से उसको ऊपर प्लेस करना है। अब हम यहाँ पर हमारे गले में गले में हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। इसके बाद हम आर्म होल में और हमारे बॉटम भाग में सिलाई लगा इसी तरह हम दूसरे भाग को भी तैयार कर लेंगे। हम नेक पहले तैयार करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर चारों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे, इसे अस्तर को जोड़ देंगे। हम थोड़ा सा एक साइड से खुला रखेंगे ताकि हम उस कपड़े को फिर पलट सके। देखिए मैंने यहाँ पर दोनों भाग इस तरह से तैयार कर लिए हैं, अटैच कर दिए हैं। इसके बाद हम इसकी सबसे पहले नेक कटिंग करेंगे और उसके बाद इस कपड़े को सबसे पहले हम यहाँ पर नेक की कटिंग कर लेंगे। जो हमारा नेट का फैब्रिक है उसमें से नेक की कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हम छोटे-छोटे कट्स लगा देंगे, जैसे हम सिलाई करते समय लगाते हैं, ताकि हमारा जो गला है अच्छे से फिनिशिंग से पलट जाए और जो बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा उसे हम कट कर। हमने यहाँ पर नेक कटिंग कर ली है और एक्स्ट्रा फैब्रिक भी कट कर दिया। इस तरह से हमने साइड में जगह रखी थी ताकि हम उससे कपड़े को पलट सके। देखिए इस तरह से हम साइड से इसको पलट देंगे। देखिए हमने यहाँ पर इसे पलट दिया है। हम इसे अच्छे से सेट कर लेंगे, फिर इसके ऊपर हम फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही हमें दूसरा भाग भी रेडी कर लेना है। दोनों भाग हमने रेडी कर लिए हैं। इसके बाद हमने इसके ऊपर फिनिशिंग की सिलाई लगा ली है। ऊपर हम चपटी सिलाई जैसे लगाते हैं वैसे यहाँ लगा लेंगे। इसके बाद हमें इन्हें कंधियों से जोड़ना है। हमारे दोनों पार्ट तैयार हैं, इसे हम कंधियों से जोड़ लेंगे। देखिए इस तरह से हमें कंधियों से इन्हें अटैच कर लेना है। हम दोनों कंधी अटैच करने के बाद इसमें स्लीव्स लगाएंगे। अगर आप चाहें तो इसे विदाउट स्लीव्स ऐसे ही रख सकते हैं बिना स्लीव्स का, या फिर चाहें तो आप इसमें स्लीव्स लगा सकते हैं। मैं यहाँ स्लीव्स लगा रही हूँ। देखिए इस तरह नेट की हमने स्लीव्स कटिंग कर ली है। इस तरह कंधी के सेंटर में मिलाते हुए हम स्लीव्स को अटैच कर देंगे। देखिए हमने यहाँ पर एक तरफ स्लीव्स अटैच कर लिए। ऐसी स्लीव्स हमें दूसरे भाग में भी अटैच कर लेंगे। देखिए इसके बाद हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। देखिए आसानी से हमारा top बनकर रेडी हो गया। आप किसी भी क्लॉथ का इस तरह से top बना सकते हैं। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.